नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learning hub में। दोस्तों हम लोग jharkhand में आपदा प्रबंधन पढ़ेंगे, तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं jharkhand में आपदा प्रबंधन। तो सबसे पहले jharkhand में आपदा प्रबंधन से आगे हम लोग बढ़ने से पहले कुछ बेसिक फैक्ट्स को जान लेते हैं ताकि आगे हम समझने में हमें आसानी होगी। ठीक है, तो सबसे पहले ये समझते हैं कि भारत सरकार ने एक एक्ट बनाया जिसका नाम है आपदा प्रबंधन अधिनियम। ये अधिनियम 25 दिसंबर 2005 में भारत सरकार के द्वारा लागू किया गया। इस अधिनियम के अंतर्गत ये कहा गया कि एक राष्ट्रीय स्तर पर एक संस्था होगी जिसका नाम होगा NDMA। इसको फुल फॉर्म अगर बोलूँ तो नेशनल disaster management अथॉरिटी, और हिंदी में अगर लिखूँ तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। ठीक है, ये हो गया राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। इसी तरह यहाँ पे राष्ट्रीय की जगह ये जो है SDMA, state disaster management authority, जो स्टेट लेवल की होगी, इसको क्या कहेंगे? राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। और ये जो हो गया, ये हो गया डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तो ये हो गया जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। तो देखिए, भारत सरकार ने जो आपदा प्रबंधन अधिनियम लाया वर्ष 2005 में, इसके अंतर्गत कहा गया कि एक राष्ट्रीय स्तर पर NDMA होगी, स्टेट लेवल पे SDMA होगी और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे DDMA होगी। ठीक है, राष्ट्रीय स्तर पे जो NDMA होगा इसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? Prime minister. ठीक है, इसकी अध्यक्षता करेंगे प्राइम मिनिस्टर। और स्टेट लेवल पे जो SDMA होगी इसकी अध्यक्षता CM करेंगे। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो DDMA होगी इसकी अध्यक्षता मैजिस्ट्रेट करेंगे। ठीक है, मैजिस्ट्रेट। तो ये बेसिक फैक्ट्स था हमने जो समझ लिया है। अब हम लोग पढ़ेंगे SDMA और DDMA, क्योंकि हम तो स्टेट disaster management अथॉरिटी के बारे में पढ़ना है हमें, तो हम लोग चलिए पढ़ते हैं आगे SDMA और DDMA के बारे में, अपने स्टेट के बारे में, Jharkhand state disaster management authority के बारे में पढ़ते हैं। तो ये आ गया jharkhand में आपदा प्रबंधन का शुरुआत कैसे हुआ, तो ये समझते हैं हम लोग। देखिए, jharkhand में जो है वर्ष 2004 में, अक्टूबर वर्ष 2004 में आपदा विभाग का गठन किया गया। तो आप बोलेंगे सर अभी तो आपने बताया कि वर्ष 2005 में एक्ट आया था, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन एक्ट। तो देखिए एक्ट आया था, तो क्या एक्ट आने से पहले क्या हम लोग आपदा से निपटते नहीं थे? निपटते थे। तो इसी तरह विभाग, हर स्टेट ने अपना अपने विभाग में आपदा विभाग बनाया है। इसी तरह jharkhand ने भी आपदा विभाग बनाया था। मैं क्या बोल रहा हूँ, विभाग, विभाग अलग चीज होती है। तो विभाग बनाया था अक्टूबर 2004 में।
अब जब 2005 में एक्ट आ गया, राष्ट्रीय आपदा एक्ट जब आया, तो इस एक्ट के तहत क्या बोला गया था कि राज्य स्तर पर एक SDMA होगा, फिर बोला गया कि जिला स्तर पर एक DDMA होगा। तो हम इस एक्ट के तहत ये हमें बनाना है SDMA DDMA, तो ये हमने बना दिया, एक SDMA बना दिया, स्टेट disaster management अथॉरिटी बनाया। कब बनाया? 28 मई 2010 को, ठीक है। और ये 28 मई 2010 को बनाने के बाद इसका जो संचालन हुआ, श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान इस तरह होगा, एनीवे संस्थान, यहाँ पे इसका संचालन हो रहा है, ये भी रांची में स्थित है। स्टेट disaster management अथॉरिटी 28 मई 2010 को बनाया गया। जो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन एक्ट था, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम, उसकी धारा 14(1) में यह कहा गया कि राज्य स्तर पर एक राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण होगा, तो उसके तहत हमने बना दिया SDMA, ठीक है। तो ये इसका संचालन बताया मैंने कि ये संचालन जो है श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान में संचालित है। अब हम लोग SDMA में कौन अध्यक्ष होते हैं, इसके सदस्य कौन होते हैं, ये सारे चीज आगे वाले में पढ़ेंगे और फिर इसके बाद हम लोग DDMA में पढ़ेंगे। तो इसी तरह DDMA में SDMA में हमने 2010 में बना दिया 28 मई 2010 को, और फिर डिस्ट्रिक्ट disaster management अथॉरिटी हमने 22 सितंबर 2010 को ही बना दिया। यानी मई में हम लोग 28 मई को हमने बनाया SDMA और 22 सितंबर 2010 को हमने DDMA बना दिया, ठीक है। तो यहां तक I hope कि आपको समझ में आया होगा, ज्यादा कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। ये वाला क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट है, पूछता है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम के किस धारा के तहत SDMA यानी राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का निर्माण हुआ है या फिर स्थापना हुई है। तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम की धारा 14(1) के तहत SDMA बनाया गया, ठीक है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण किस संस्थान से संचालित है, तो श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान में संचालित है SDMA, ठीक है। चलिए आगे हम लोग अभी बहुत कुछ हमें जानना है, आगे बढ़ते हैं। तो ये हम लोग आ गए अब इसके मेंबर के बारे में। तो SDMA का गठन हुआ 28 मई 2010 को, धारा 14(1) के तहत राष्ट्रीय आपदा एक्ट में धारा 14(1) में कहा गया कि SDMA का गठन करना है राज्य सरकारों को। इससे कहीं कहीं आपको JSDMA भी लिखा रहेगा, तो ये वही है, इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। ये SDMA है जो स्टेट disaster management अथॉरिटी में jharkhand जुड़ गया, jharkhand Jharkhand state disaster management authority, ठीक है। तो इसके अध्यक्ष होते हैं मुख्यमंत्री, पदेन अध्यक्ष होते हैं मुख्यमंत्री। इसके अलावा इसके सदस्य होते हैं अग्रलिखित विभागों के मंत्री, यानी आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री, गृह विभाग के मंत्री, वित्त विभाग के मंत्री, स्वास्थ्य विभाग, चिकित्सा शिक्षा व परिवार कल्याण विभाग, कृषि एवं गन्ना विकास विभाग, जल संसाधन विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, पथ निर्माण विभाग, ये सारे विभागों के मंत्री सदस्य होते हैं। जबकि सदस्य सह मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी होते हैं मुख्य सचिव, यानी मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी चीफ मुख्य सचिव होते हैं, चीफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ठीक है। तो ये हमने एसडीएमए का गठन पढ़ लिया। एसडीएमए का गठन किस धारा के तहत हुआ ये भी हमने पढ़ लिया। एसडीएमए कहाँ संचालित है, राज्य में किस संस्थान के द्वारा संचालित है वो हमने पढ़ा। अब हम लोग इसके सदस्यों के बारे में भी पढ़ लिया। अब हम लोग डीडीएमए के बारे में पढ़ेंगे। तो डीडीएमए 22 सितंबर 2010 को गठन हुआ था। इसके सदस्य कौन कौन होते हैं ये हम लोग आगे वाले स्लाइड में पढ़ते हैं। तो ये हम लोग आ गए डीडीएमए के बारे में पढ़ने के लिए। DDMA district disaster management authority, इसके सह अध्यक्ष होते हैं जिला परिषद का अध्यक्ष, सदस्य होते हैं पुलिस अधीक्षक, उप विकास आयुक्त, मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी, कार्यपालक अभियंता पेयजल स्वच्छता। इसके अलावा मुख्य कार्यपालक अधिकारी होते हैं अपर समाहर्ता या अपर उप समाहर्ता। तो ये मेनली ये आपको जानना है डीडीएमए के बारे में, ठीक है। तो ये होता है यहाँ पे एक, I think एक छूटा हुआ है इसमें, इसके अध्यक्ष का यहाँ मिस हो गया, सह अध्यक्ष तो दिया हुआ। इसके जो डीडीएमए के अध्यक्ष होते हैं, पदेन अध्यक्ष, ये होते हैं उप उपायुक्त, ये ध्यान रखिएगा। डीडीएमए के अध्यक्ष होते हैं उप उपायुक्त, जबकि सह अध्यक्ष, ये जो सह अध्यक्ष लिखा है ना पदेन, ये जिला परिषद के अध्यक्ष होते हैं और सदस्य के रूप में ये सभी होते हैं सदस्य पुलिस अधीक्षक, उप विकास आयुक्त, मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी, कार्यपालक अभियंता, ये सभी सदस्य होते हैं। और मुख्य कार्यपालक अधिकारी अपर समाहर्ता, अपर उप समाहर्ता, तो ये सभी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये हो गया डीडीए, समाप्त हो गया। हमने एसडीएमए पढ़ लिया, एसडीएमए पढ़ लिया, उसके बाद हमने डीडीएमए पढ़ लिया, यहाँ समाप्त होता है। इसके अलावा कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपदा प्रबंधन प्राधिकरण से पूछे जाते हैं, वो सारे एक मैं बताता हूं, उसमें एक और इंपॉर्टेंट जो पूछा जाता है SDRF। SDRF को फुल फॉर्म हो गया स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड, ठीक है। स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड का जो गठन हुआ था 30 नवंबर 2016 को। जितने भी अगर कोई आपदा आती है तो फंड जो आता है SDRF के तहत ही फंड आता है। इसका हुआ था गठन 30 नवंबर 2016 को। इस फंड का जो राहत कोष है, इस राज्य आपदा राहत कोष का जो स्थापना हुआ था 30 नवंबर 2016 का हुआ था। और इस SDRF में धन का संग्रह जो होता है 75% हिस्सेदारी केंद्र सरकार की और 25% हिस्सेदारी राज्य सरकार की होती है, ठीक है। इस SDRF का संचालन करने के लिए एक राज्य कार्यकारिणी समिति होती है। क्या होती है? राज्य कार्यकारिणी समिति होती है। इस कार्यकारिणी में एक अध्यक्ष होता है, एक, ये जो लिखा ना मैंने मुख्य सचिव, ये एक अध्यक्ष होता है, जबकि 3 सदस्य होते हैं। ये सदस्य कौन कौन विभाग के होते हैं? एक फाइनेंस विभाग के यानी वित्त विभाग के, एक होम विभाग के यानी गृह विभाग के, और एक हेल्थ डिपार्टमेंट के प्रधान सचिव। ये सारे विभागों के प्रधान सचिव या सचिव इसके सदस्य होते हैं। तो एक बार मैं फिर से इसको आपको बता देता हूं, और इसको हिंदी में कहते हैं राज्य आपदा राहत कोष। राज्य आपदा राहत कोष का जो गठन हुआ था 30 नवंबर 2016 को हुआ। इसको संचालन करने के लिए एक राज्य कार्यकारिणी समिति होती है, राज्य कार्यकारिणी समिति होती है। इस राज्य कार्यकारिणी समिति में विभिन्न प्रकार के सदस्य होते हैं, उनमें से एक पदेन सदस्य होते हैं, पदेन अध्यक्ष होते हैं, मुख्य सचिव यानी chief secretary of the state. 3 सदस्य होते हैं, एक वित्त विभाग के सदस्य होते हैं, वित्त विभाग के, एक होते हैं गृह विभाग के, और तीसरे होते हैं स्वास्थ्य विभाग के। स्वास्थ्य, वित्त, गृह एवं स्वास्थ्य, ये तीनों विभाग के प्रधान सचिव या सचिव, ये सभी सदस्य होते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक अन्य सदस्य होते हैं, सदस्य सचिव होते हैं, मेंबर सेक्रेटरी जिसे बोलते हैं, कौन? आपदा प्रबंधन विभाग के। तो ये इंपॉर्टेंट था, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा। इस और देखते हैं क्या है दोस्तों। तो ये है जोहार ऑनलाइन टेस्ट एप्लीकेशन। ये आप एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, यहाँ पे इंस्टॉल भी कर सकते हैं आपको, जहाँ पे आपको फ्री में क्विज मिलता है। इसके अलावा johartest.com पे विजिट कर सकते हैं विभिन्न प्रकार के टेस्ट देने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो ये जोहार ऑनलाइन टेस्ट है, इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वो वहां भी ज्वाइन कर लीजिएगा, PDF अगर आप चाहिए तो। कैसा लगा वीडियो आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.